इस वीडियो में हम AIIMS BSc nursing examination के बारे में सब कुछ डिस्कस करने जा रहे हैं। जी हाँ, आज हम डिस्कस करेंगे कि इसका एग्जामिनेशन पेपर कैसा आता है, कैसा रहता है इसका पैटर्न, क्या इसके टोटल मार्क्स होते हैं, क्या इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है कि नहीं होती है। इसी के साथ साथ हम लोग डिस्कस करेंगे क्या मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन, मतलब पेपर क्या English Medium में या हिंदी मीडियम में आता है, नंबर ऑफ सीट्स कितनी है AIIMS BSc NURSING के लिए और साथ साथ कितनी सीट्स इसमें रिजर्व होती हैं और किस कैटेगरी के कितना रिजर्वेशन होता है। ये सब कुछ हम इस पूरे वीडियो में डिस्कस करेंगे और आपका कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर करने की कोशिश करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने के पहले हम जरूर कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, क्योंकि हम लगातार ऐसे वीडियोस आपको प्रोवाइड करते रहते हैं और एग्जामिनेशन की तैयारी भी कराते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और जनरल नॉलेज की। तो आइए चलते हैं सीधे वीडियो की तरफ और देखते हैं AIIMS BSc NURSING कोर्स के इंपॉर्टेंट फीचर्स। तो पहले हम बात करते हैं एंट्रेंस एग्जामिनेशन मोड की। तो आप ये चीज याद रखिए कि आपका जो एग्जामिनेशन होता है AIIMS BSc NURSING का, वो ऑनलाइन मोड में होता है। ऑनलाइन मोड का मतलब ये एग्जामिनेशन आपको कंप्यूटर पे देना होता है। इसका मतलब ये नहीं कि आपको अपना कंप्यूटर लेके जाना है, लेकिन जो आपको एग्जामिनेशन सेंटर मिलते हैं उन एग्जामिनेशन सेंटर्स पे आपको कंप्यूटर्स ऑलरेडी अवेलेबल होते हैं। आपको जो सीट अलॉट होती है उस पर कंप्यूटर होते हैं और उस पे ही आपको एग्जामिनेशन जाके देना है और वहीं से आपको कंप्यूटर से छोड़ के अपने घर आ जाना है। ठीक है, साथ ही साथ इसकी प्रैक्टिस के लिए यहाँ पे मॉक टेस्ट अवेलेबल रहते हैं इसकी वेबसाइट पे। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप कंप्यूटर फ्रेंडली नहीं है तो आपके लिए वेबसाइट पे, AIIMS की वेबसाइट पे ये कुछ टेस्ट देते हैं जहां आप प्रैक्टिस कर सकते हैं कि कंप्यूटर पे किस तरीके से एग्जामिनेशन देना है, जैसे आपको एग्जामिनेशन सेंटर में कोई तरीके की प्रॉब्लम नहीं हो। ठीक है, अब बात कर लेते हैं मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन की। तो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन मतलब एग्जामिनेशन सिर्फ इंग्लिश में आता है, हिंदी में नहीं आता है। तो आप ये ध्यान रखिए कि आप हिंदी में तैयारी मत कीजिए, हिंदी में भले समझ लीजिए लेकिन क्वेश्चंस इंग्लिश में ही पढ़िए, इंग्लिश में ही समझिए, क्योंकि AIIMS BSc NURSING का पेपर जो कि कंप्यूटर पे होता है वो सिर्फ इंग्लिश ही मीडियम में आता है। ठीक है, आगे हम बात करें एंट्रेंस एग्जामिनेशन पेपर की, तो इसका जो पेपर अभी तक हो रहा है वो दो घंटे का होता है, टू आवर्स का पेपर होता है, जिसमें आपके total hundred multiple choice based question रहते हैं, मतलब एक क्वेश्चन के चार आंसर रहते हैं। तो आपको दो घंटे के अंदर हंड्रेड क्वेश्चंस करने होते हैं। किस किस के क्वेश्चंस आते हैं? इसमें फिजिक्स के थर्टी क्वेश्चंस आते हैं, केमिस्ट्री के थर्टी क्वेश्चंस आते हैं, बायोलॉजी के 30 क्वेश्चंस आते हैं और यहाँ पे एक जनरल नॉलेज के 10 क्वेश्चंस आते हैं। तो physics, chemistry, biology, general knowledge, तो जनरल नॉलेज के सिर्फ 10 क्वेश्चंस आ रहे हैं, बाकी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के आ रहे हैं। क्वेश्चन का स्टैंडर्ड भी ठीक ठाक रहता है, नीट के स्टैंडर्ड का रहता है, इसलिए अच्छी तैयारी करने की यहाँ पे जरूरत है। नेगेटिव मार्किंग की बात करें, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट इश्यू होता है, तो बिल्कुल हाँ, नेगेटिव मार्किंग इसमें होती है। यस, नेगेटिव मार्किंग होती है। आपको जो 100 क्वेश्चन करने हैं 2 घंटे में, उन हर क्वेश्चन करेक्ट आंसर अगर आप देते हैं तो आपको 1 मार्क्स मिलता है, और अगर आप गलत आंसर देते हैं, रॉन्ग आंसर देते हैं, तो माइनस वन बाई थ्री मतलब थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स आपके डिडक्ट कर दिए जाएंगे। इसलिए मेरिट में नेगेटिव मार्किंग भी बहुत इंपॉर्टेंट और होता है, इसलिए हमें बहुत ध्यान देना चाहिए कि हमें जो करेक्ट आंसर आते हैं सिर्फ उसी को मार्क करें। पता चला हमने कंफ्यूजन में या नहीं आता है कुछ क्वेश्चन मार्क कर दिया, तो नेगेटिव मार्किंग होने की वजह से आपका क्या कहते हैं टोटल स्कोर ऑलरेडी कम हो जाता है। तो यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग होती है और 100 मार्क्स का टोटल पेपर होता है। अब हम सीट्स की बात कर लेते हैं, तो total all over India 851 seats, तो अच्छी खासी सीट्स हैं, बहुत सीट्स हैं, बल्कि मैं कहूंगा आठ सौ इक्यावन, eight fifty one seats all over India available हैं। और ये टोटल 12 AIIMS हैं ऑल ओवर इंडिया, उनमें ये 851 सीट्स आपको प्रोवाइड की जाती हैं। ये है वो चार्ट जिसमें आप देख सकते हैं 12 AIIMS हैं, न्यू दिल्ली में है, भोपाल में है, भुवनेश्वर, देवघर, जोधपुर, नागपुर, पटना, रायपुर, ऋषिकेश, गोरखपुर, कल्याणी और बठिंडा। इसमें टोटल 851 सीट्स हैं, जिसमें जनरल कैटेगरी के लिए 333 सीट्स, ईडब्ल्यूएस के लिए एक्सक्लूसिव 79, ओबीसी के लिए 217, एससी के लिए 116 और एसटी के लिए 64। बाकी इसमें फिजिकली चैलेंज पर्सन्स के लिए भी बहुत सी सीट्स रिजर्व्ड हैं, अगर वो सीट्स उनसे नहीं भरी जाती तो ये नॉर्मली अलॉट कर दी जाती हैं। तो ये 12 AIIMS और टोटल 851 सीट्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। एलिजिबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, एलिजिबिलिटी पता होनी चाहिए। सबसे जो इंपॉर्टेंट एलिजिबिलिटी है कि BSc NURSING कोर्स में जो AIIMS के थ्रू होता है उसमें सिर्फ गर्ल कैंडिडेट्स ही अप्लाई कर सकती है, मतलब सिर्फ गर्ल्स का एडमिशन होता है, बॉयज अप्लाई नहीं कर सकते। यस, बीएससी पैरामेडिकल जो होता है, ध्यान दीजिएगा, बीएससी पैरामेडिकल जो होता है AIIMS BSc NURSING का, जो कि साथ में एग्जामिनेशन होता है इसका, उसमें बॉयज अप्लाई कर सकते हैं। तो BSc NURSING में सिर्फ गर्ल्स अप्लाई कर सकती हैं। इंडियन नर्सिंग काउंसिल क्योंकि गवर्न होता है तो मिनिमम 17 इयर्स ऑफ एज आपका एग्जामिनेशन में होना चाहिए, 17 साल के मिनिमम एज होनी चाहिए। सब्जेक्ट्स में आपके ट्वेल्थ क्लास में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश होना कंपलसरी है। इसके अलावा अगर आपके पास मैथमेटिक्स है, स्टैटिस्टिक्स है, कंप्यूटर साइंस है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन physics, chemistry, biology, English subject ये ट्वेल्थ क्लास में होने चाहिए। मार्क्स की बात करें तो फिर यही बात की गई है कि चाहे वो जनरल कैंडिडेट हो, बहुत ध्यान सुनिएगा, चाहे जनरल हो, चाहे ओबीसी हो, चाहे ईडब्ल्यूएस हो, ये तीनों कैंडिडेट्स को 55% average marks physics, chemistry, biology and English, मतलब ट्वेल्थ में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश चारों मार्क्स का एवरेज जो है 55% होना चाहिए जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए।
सिर्फ ये एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए ये एवरेज घटा के 50% कर दिया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट कंडीशन है ट्वेल्थ क्लास की। तो अगर ट्वेल्थ क्लास में आपके एवरेज मार्क्स हैं 55% और एससी एसटी के 50% हैं तो ही वो एलिजिबल हैं। अगर वो एग्जामिनेशन निकाल लेते हैं, एलिजिबल नहीं होते तो उनका सिलेक्शन फिर नहीं होगा। रिजर्वेशन की बात कर लेते हैं तो जितनी सीट्स अवेलेबल है उसमें ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए 10% सीट्स रिजर्व्ड हैं, ओबीसी के लिए 27% रिजर्व्ड हैं, एससी के लिए 15% रिजर्व्ड है और एसटी के लिए 7.5% सीट्स रिजर्व्ड है। फीस बात करना बहुत जरूरी है क्योंकि AIIMS एक बहुत ही रिप्यूटेड इंस्टीट्यूट है और ऐसे रिप्यूटेड इंस्टीट्यूट सेंट्रल इंस्टीट्यूट में फीस बहुत कम होती है। तो फीस की बात करें तो रजिस्ट्रेशन फीस सिर्फ ट्वेंटी फाइव रुपीज है, सिर्फ ट्वेंटी फाइव रुपीज है, एक समय देना है आपको। ट्यूशन फीस छह सौ रुपये है चार साल के लिए, ठीक है। एक पॉट मनी जमा किया जाता है नाइन सिक्सटी सिक्स सिक्सटी रुपीज का चार साल के लिए। फिर इसके अलावा आपका हॉस्टल आता है, क्योंकि हॉस्टल आपको लेना ही है, वो चार सौ अस्सी रुपये है, four hundred eighty for four years time. Mess आपका seven hundred rupees per month है, ठीक है, four hundred seven hundred rupees per month. बाकी मैंने चार साल की फीस बताई थी आपको। एक कॉशन मनी जमा होता है हंड्रेड रुपीज का, hostel security fees thousand rupees होता है और कॉशन मनी और हॉस्टल सिक्योरिटी फीस दोनों ही यहाँ पे रिफंड हो जाते हैं। तो बहुत ही कम फीस है यहाँ पे, बहुत ही ज्यादा कम है, मतलब एक नॉर्मल स्टूडेंट उसको परस्यू कर सकता है अगर चाहे तो। हॉस्टल यहाँ पे आपको सिर्फ चार सौ अस्सी रुपये लग रहे हैं और मेस का seven hundred rupees per month लग रहा है। इसके साथ जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि AIIMS अपने हर स्टूडेंट को जो कि BSC NURSING का कोर्स परस्यू कर रहा होता है उसको फाइव हंड्रेड रुपीज पर मंथ का स्टाइफन देता है। स्टाइफन मतलब आपको हर महीने इसका पाँच सौ रुपये का वजीफा या स्कॉलरशिप के फॉर्म में मिल रहा है, तो आपकी जितनी फीस जा नहीं रही है उतना आपको स्टाइफन भी यहाँ पे पाँच रुपये महीना मिल रहा है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही रिप्यूटेड इंस्टीट्यूट है, बहुत ही अच्छा प्लेसमेंट है। BSC NURSING अगर आप AIIMS से करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा ऑप्शन है। पेपर थोड़ा टफ आता है लेकिन प्रिपरेशन आप ही को करनी है और आप ही ऐसे स्टूडेंट्स एग्जामिनेशन निकालते हैं। हम अपने चैनल के through physics, chemistry, biology, English, AIIMS की भी तैयारी कराते हैं। मॉडल पेपर, सैंपल पेपर सब प्रोवाइड करते हैं। हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप AIIMS BSC NURSING की तैयारी करना चाहते हैं। और बहुत ही जल्दी इसका फॉर्म आने वाला है, हम पूरी इसकी तैयारी करेंगे। बने रहिए हमारे चैनल के साथ। Thank you very much and best of luck for all your examinations.